Welcome to our YouTube channel Nisha Education. आज के इस video में हम class 9th का chapter 8 जिसका नाम है चतुर्भुज की exercise 8.2 के question number 5, 6 और 7 इस video में सॉल्व करेंगे, जो कि इस एक्सरसाइज के लास्ट क्वेश्चन हैं। ठीक है, तो चलिए सबसे पहले हम क्वेश्चन नंबर 5 सॉल्व कर लेते हैं। ठीक है, देखते हैं क्वेश्चन नंबर 5 में हमसे क्या पूछा गया है। क्वेश्चन है, एक समांतर चतुर्भुज ए बी सी डी में ई और एफ क्रमशः भुजाओं ए बी और सी डी के मध्य बिंदु हैं। दर्शाइए कि रेखाखंड ए एफ और ई सी विकर्ण बी डी को समत्रिभाजित करते हैं। ठीक है, तो चलिए इस क्वेश्चन को हम आकृति के माध्यम से समझते हैं। ठीक है, तो हमें क्वेश्चन में ए बी सी डी एक समांतर चतुर्भुज दिया हुआ है। ठीक है, और इस समांतर चतुर्भुज की भुजा ए बी का मध्य बिंदु ई दिया हुआ है और सी डी का मध्य बिंदु एफ दिया हुआ है। ठीक है, ये चीज़ हमें दे रखी है, तो हमें दर्शाना है कि रेखाखंड ए एफ और ई सी विकर्ण बी डी को समत्रिभाजित करते हैं। ठीक है, इसका मतलब हमें ये प्रूफ करना है कि ये जो तीनों पार्ट हैं, ठीक है, ये वाला, ये वाला और ये वाला, ये तीनों बराबर हैं, ये चीज़ हमें प्रूफ करनी है या सिद्ध करनी है। ठीक है, तो बहुत ही ज़्यादा आसान क्वेश्चन है। देखिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, है ना, हमें ये जो चतुर्भुज दिया हुआ है एक समांतर चतुर्भुज दिया हुआ है। ठीक है, तो ए बी सी डी एक समांतर चतुर्भुज है, इसकी हेल्प से हम अंदर वाले चतुर्भुज जिसका नाम है ए ई सी एफ, इस चतुर्भुज को हम क्या करेंगे, समांतर चतुर्भुज प्रूफ करेंगे। और इसे समांतर चतुर्भुज प्रूफ करने के बाद हम मध्य बिंदु प्रमेय का विलोम लगा करके इन तीनों पार्ट को क्या करेंगे, इक्वल या बराबर कर देंगे। ठीक है, तो चलिए हम क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं, तभी अच्छे से समझ में आएगा। ठीक है, बहुत ही ज़्यादा आसान क्वेश्चन है, ध्यान से देखिएगा। ठीक है, तो चलिए सबसे पहले हमें जो सिद्ध करना है उसे लिख लेते हैं। तो सिद्ध करना है, क्या सिद्ध करना है हमें कि ए एफ ई सी विकर्ण बी डी को समत्रिभाजित करते हैं। इसका मतलब बी क्यू बराबर हमें सिद्ध करना है पी क्यू बराबर हमें सिद्ध करना है डी पी। ठीक है, समत्रिभाजित करता है, समत्रिभाजित करता है का मतलब समान तीन भागों में बांटता है ना, तो ये भाग, ये भाग और ये भाग को हमें क्या करना है, बराबर प्रूफ करना है। अब देखिए हम इसे क्या कर देंगे, सिद्ध कर देंगे। ठीक है ना, तो चलिए लिख देती हूँ मैं यहाँ पर सिद्ध। ठीक है ना, तो सबसे पहले हमें जो दिया हुआ है उसे लिख लेते हैं कि ए बी सी डी एक समांतर चतुर्भुज है। ठीक है, तो मैं यहाँ लिख देती हूँ ए बी सी डी एक समांतर चतुर्भुज है, ठीक है। अब देखिए ए बी सी डी एक समांतर चतुर्भुज है, इसका मतलब समांतर चतुर्भुज के सारे गुणधर्म ए बी सी डी में आएंगे, ठीक है। तो देखिए समांतर चतुर्भुज में सम्मुख भुजाओं का जो एक युग्म होता है वो क्या होता है, समांतर भी होता है, साथ ही साथ क्या होता है, बराबर भी होता है, ठीक है। तो इसी बात को मैं यहाँ पर लिख दूंगी कि ए बी जो भुजा है ये सी डी के समांतर होगी और ए बी जो भुजा है वो सी डी के बराबर भी होगी, ठीक है। तो चलिए मैं यहाँ पर लिख देती हूँ। उससे पहले हम यहाँ चाहे तो रीज़न लिख सकते हैं कि दिया है करके, ठीक है। I hope ये बात आपको अच्छे से समझ में आ रही होगी, ठीक है। ए बी सी डी एक समांतर चतुर्भुज है, इसका मतलब इसकी सम्मुख भुजाओं का एक युग्म, ठीक है, क्या होगा, समांतर भी होगा और साथ ही साथ क्या होगा, बराबर भी होगा। तो मैंने लिख दिया ए बी समांतर है सी डी के और ए बी बराबर है सी डी के, ठीक है। अब देखिए ए बी और सी डी समांतर हैं तो मैं क्या कह सकती हूँ कि इनका आधा भी क्या होगा, समांतर होगा, बिल्कुल होगा, ठीक है। ये इसलिए हम कर रहे हैं क्योंकि हमें क्वेश्चन को प्रूफ करना है, ठीक है। तो चलिए मैं यहाँ पर लिख देती हूँ कि हाफ ए बी और हाफ सी डी भी आपस में क्या होंगे, समांतर, ठीक है। ए बी और सी डी आपस में समांतर है, इसका मतलब यहाँ पर इनका आधा भी क्या होगा, समांतर होगा, ठीक है। तथा करके हम लिख देते हैं। अब देखिए यहाँ पर ए बी और सी डी क्या है, बराबर, इसका मतलब इनका हाफ भी क्या होगा, बराबर, ठीक है। तो हाफ ए बी बराबर हो जाएगा यहाँ से हाफ सी डी के, ठीक है। अब देखिए हाफ ए बी मतलब ए बी का आधा कितना भाग है, इतना भाग है, या फिर हम इतना भाग को लिख सकते हैं, ठीक है ना। यदि कोई आपसे कहे कि ए बी का आधा लिखिए तो आप ए बी के आधे में इतना भाग भी लिख सकते हैं और इतना भाग भी लिख सकते हैं, ठीक है। लेकिन हमें लेना कौन सा भाग है, ये वाला, ठीक है। आपको ये याद रखना है कि ए ई सी एफ को हमें एक समांतर चतुर्भुज प्रूफ करना है, ठीक है। तो हमें ये वाला ही भाग लेना पड़ेगा, ठीक है। तो हाफ ए बी की जगह हम क्या लिख सकते हैं, ए ई, ठीक है, समांतर हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर हाफ सी डी को क्या लिखा जा सकता है, हाफ सी डी को क्या लिखा जा सकता है, इतना भाग भी लिखा जा सकता है और इतना भाग भी लिखा जा सकता है, ठीक है। लेकिन हमें कौन सा भाग लेना है जो इस चतुर्भुज में आ रहा हो, ठीक है, मतलब ए ई सी एफ चतुर्भुज में आ रहा हो, तो कौन सा भाग आ रहा है, एफ सी भाग आ रहा है, ठीक है। तो चलिए मैं यहाँ पर लिख देती हूँ एफ सी। अब देखिए तथा करके हम लिख देते हैं, अब हाफ ए बी मतलब ए ई ही आएगा, ठीक है, तो ए ई बराबर हो जाएगा अब एफ सी के।
ठीक है, तो यहाँ पर देखिए चतुर्भुज ए ई सी एफ में, ठीक है, ए ई सी एफ में समांतर भुजाओं का एक युग्म, ठीक है, समांतर भी है और साथ ही साथ क्या है, बराबर भी है। अतः हम कह सकते हैं कि चतुर्भुज ए ई सी एफ क्या होगा, एक समांतर चतुर्भुज होगा। ठीक है, इतना सब कुछ हमने ए ई सी एफ को समांतर चतुर्भुज प्रूफ करने के लिए ही तो किया है। ठीक है, तो देखिए ए ई सी एफ में सम्मुख भुजाओं का एक युग्म समांतर और बराबर आ चुका है। अतः मैं कह सकती हूँ, अतः ए ई सी एफ एक समांतर चतुर्भुज है। ठीक है, अब देखिए ए ई सी एफ एक समांतर चतुर्भुज है, इसका मतलब यहाँ पर सम्मुख भुजाओं का दूसरा युग्म भी क्या होगा, समांतर होगा। ठीक है, दूसरा युग्म कौन सा है, ए एफ और ई सी। ठीक है, तो ए एफ और ई सी भी आपस में क्या हो जाएंगे, समांतर। तो इसी बात को मैं यहाँ लिख देती हूँ कि ए एफ समांतर हो जाएगा ई सी के। ठीक है, इसको हम दे देते हैं इक्वेशन नंबर फर्स्ट, क्योंकि इसकी हमें आगे जरूरत पड़ेगी। ठीक है, अब आगे देखिए, ठीक है, आप लोगों को एक त्रिभुज दिख रहा होगा जिसका नाम है त्रिभुज ए बी पी। ठीक है, त्रिभुज ए बी पी मतलब ये वाला त्रिभुज। ठीक है, इस त्रिभुज में ना हम क्या करेंगे, मध्य बिंदु प्रमेय की विलोम प्रमेय लगा देंगे। ठीक है, तो देखिए सबसे पहले तो मैं त्रिभुज का नाम लिख देती हूं कि त्रिभुज ए बी पी में। ठीक है, यहां पर देखिए हमें पता है कि ए बी का मध्य बिंदु क्या है, ई। ठीक है, देखिए यहाँ पर आप लोगों को त्रिभुज ए बी पी देखना है, सिर्फ इतना त्रिभुज। ठीक है, तो इस त्रिभुज में ए बी जो भुजा है इसका मध्य बिंदु क्या है, ई। ठीक है, और जब किसी भी त्रिभुज में किसी एक भुजा का मध्य बिंदु से खींचा जाने वाला रेखाखंड, ठीक है, त्रिभुज की किसी दूसरी भुजा के क्या हो, समांतर, ठीक है, तो वो त्रिभुज की तीसरी भुजा को क्या करता है, समद्विभाजित करता है। इसका मतलब ये हुआ कि यहाँ पर देखिए ए बी का मध्य बिंदु है ई, ठीक है, और ई क्यू समांतर है ए पी के, इसका मतलब यहाँ पर क्यू भी बीपी का क्या होगा, मध्य बिंदु होगा। ठीक है, ऐसे वाले क्वेश्चन हम पिछले video में कर चुके हैं, तो आई होप इस क्वेश्चन में भी आप लोगों को कोई दिक्कत ना हो रही हो। ठीक है, तो त्रिभुज ए बी पी में जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया, ठीक है, हमें क्या दिया हुआ है कि ई ए बी का मध्य बिंदु है, ठीक है, तथा ई क्यू समांतर है ए पी के, रीजन हम यहाँ पर दे देंगे, ठीक है। अब देखिए EQ और AP समांतर क्यों है, ठीक है ना। अभी अभी हमने चतुर्भुज ए ई सी एफ को क्या किया है, समांतर चतुर्भुज, ठीक है। और इक्वेशन नंबर फर्स्ट में आप देख पा रहे होंगे कि ये इतना पूरा भाग मतलब ए एफ और ई सी क्या है, समांतर। इसका मतलब ये और ये दोनों रेखाएं क्या है, समांतर, तो इसका इतना भाग और इतना भाग भी क्या होगा, समांतर, ठीक है। इसलिए यहाँ पर मैंने लिख दिया कि ई क्यू समांतर है ए पी के। रीजन हम दे देंगे समीकरण एक से, ठीक है। अब आगे देखिए हम क्या लिख सकते हैं, अतः Q भी BP का क्या होगा, मध्य बिंदु होगा, ठीक है। तो चलिए लिख देते हैं, अतः Q PB का मध्य बिंदु होगा, ठीक है। अब Q BP का मध्य बिंदु होगा, इसका मतलब BQ और PQ आपस में क्या होंगे, बराबर, ठीक है। इसका मतलब तो यही हुआ ना कि Q, ये जो Q है ये PB का क्या है, मध्य बिंदु है, है ना, मध्य बिंदु है। इसका मतलब इतना भाग और इतना भाग आपस में क्या होगा, बराबर। तो उसी बात को मैं यहाँ पर लिख देती हूँ कि BQ और PQ आपस में क्या होंगे, बराबर, और इसे हम दे देते हैं इक्वेशन नंबर सेकंड, क्योंकि इसकी ही हमें आगे जरूरत पड़ेगी और इसी से हम क्या करेंगे, BQ बराबर BQ बराबर DP सिद्ध करेंगे, ठीक है। चलिए आगे का पार्ट मैं इधर सॉल्व कर लेती हूँ, ठीक है। जो चीज़ हमने त्रिभुज ए बी पी में की है वही चीज़ अब हमें त्रिभुज डी क्यू सी में करनी है, ठीक है, डी क्यू सी में करनी है। तो देखिए मैं यहाँ पर लिख देती हूँ कि त्रिभुज डी क्यू सी में, ठीक है। देखिए हमें दे रखा है क्वेश्चन में कि सी डी का मध्य बिंदु क्या है, एफ, ठीक है। और अभी अभी मैंने बताया था कि मध्य बिंदु प्रमेय की विलोम क्या होती है, ठीक है। जब कभी किसी त्रिभुज की किसी भुजा के मध्य बिंदु से एक रेखाखंड खींचा जाता है और वो रेखाखंड त्रिभुज की दूसरी भुजा के क्या होता है, समांतर, ठीक है, तो ये रेखाखंड तीसरी भुजा मतलब DQ को क्या करेगा, समद्विभाजित करेगा, ठीक है। इसका मतलब यहाँ पर P जो है वो DQ को क्या होगा, मध्य बिंदु होगा, ठीक है। जैसा हमने यहाँ पर किया है वही चीज हमें यहाँ पर करनी है, ठीक है ना। तो चलिए सबसे पहले मैं यहाँ पर लिख देती हूँ कि F DC का मध्य बिंदु है, ठीक है, ये हमें क्वेश्चन में ही दिया हुआ है। और देखिए यहाँ पर जो एफ पी है और क्यू सी है, ठीक है, या मैं कह दूं सी क्यू और एफ पी, ये दोनों क्या होंगे, समांतर, ठीक है। मैं आप लोगों को फिर से बता दूं कि ए ई सी एफ क्या है, एक समांतर चतुर्भुज, तो यहाँ पर ए एफ और ई सी क्या है, समांतर भुजाएं हैं, ठीक है। तो ये पूरी भुजाएं यदि समांतर है तो इसका इतना भाग और इतना भाग भी क्या होगा, समांतर होगा। तो चलिए हम लिख देते हैं कि सी क्यू समांतर होगा एफ पी के, ठीक है। अब देखिए इसका मतलब हम कह सकते हैं कि यहाँ पर P जो है वो DQ का मध्य बिंदु होगा, ठीक है। अतः मैं करके लिख देती हूँ, अतः P DQ का मध्य बिंदु होगा, ठीक है। बहुत ही ज़्यादा आसान क्वेश्चन है, ठीक है। यदि आप लोगों ने इससे पहले वाले क्वेश्चन, मतलब क्वेश्चन नंबर वन, टू, थ्री और फोर बहुत अच्छे से किया होगा, ठीक है, तो ये क्वेश्चन आपको बहुत ही ज़्यादा आसान लगेगा, ठीक है ना। तो देखिए यहाँ पर P D Q का मध्य बिंदु है, ठीक है, P D Q का मध्य बिंदु है, इसका मतलब इतना भाग और इतना भाग आपस में क्या होगा, बराबर। तो चलिए मैं लिख देती हूँ कि डी पी बराबर क्या होगा, पी क्यू, ठीक है। इसे हम दे देते हैं इक्वेशन नंबर थर्ड, ठीक है। अब देखिए इक्वेशन नंबर सेकंड और इक्वेशन नंबर थर्ड से हम क्या देख पा रहे हैं, ठीक है। समीकरण दो व तीन से हम क्या देख पा रहे हैं कि PQ के बराबर क्या है, BQ, ठीक है, और PQ के ही बराबर क्या है, DP। इसका मतलब BQ, PQ और DP आपस में क्या होंगे, बराबर। तो मैं क्या ये वाली लाइन लिख सकती हूँ कि BQ, PQ और DP आपस में क्या होंगे, बराबर। तो चलिए लिख देते हैं BQ बराबर PQ बराबर क्या हो जाएगा, DP। और आई थिंक हमें यही चीज़ इस क्वेश्चन में प्रूफ करनी थी, ठीक है। क्या कि रेखाखंड AF और EC विकर्ण BD को समद्विभाजित करते हैं। तो I hope question number five आप लोगों को बहुत अच्छे से समझ में आया होगा, ठीक है। चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन मतलब क्वेश्चन नंबर सिक्स सॉल्व कर लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स, ठीक है। ये भी क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा आसान है, ध्यान से देखिएगा, ठीक है। क्वेश्चन है, दर्शाइए कि किसी चतुर्भुज की सम्मुख भुजाओं के मध्य बिंदु को मिलाने वाले रेखाखंड परस्पर समद्विभाजित करते हैं, ठीक है। तो मैं आप लोगों को यहाँ पर बता दूं कि हमें क्वेश्चन में आकृति नहीं दी गई है, हमें क्या करना है, क्वेश्चन को पढ़कर समझ लेना है, उसके बाद आकृति बना लेनी है, ठीक है। तो चलिए हमने यहाँ पर आकृति बनाई हुई है, मैं आप लोगों को बताती हूँ। सबसे पहले तो हमें एक चतुर्भुज बना लेना है, चतुर्भुज ए बी सी डी, ठीक है। और बोला गया है इसके मध्य बिंदु, ठीक है, सम्मुख भुजाओं के मध्य बिंदु को मिलाना है। तो सबसे पहले तो हमें मध्य बिंदु बनाना पड़ेगा, ठीक है। तो ए बी का मध्य बिंदु पी हमने बना लिया, बी सी का क्यू मध्य बिंदु बना लिया, सी डी का आर और ए डी का एस मध्य बिंदु बना लिया। अब देखिए मध्य बिंदु को हमें क्या करना है, मिला देना है। तो मैंने यहाँ पर P और R को मिला दिया और यहाँ पर S और Q को मिला दिया, ठीक है। तो हमें यहाँ पर ये सिद्ध करना है कि यहाँ पर जो ओ आर है और ओ पी है ये आपस में बराबर हैं, ठीक है। समद्विभाजित करते हैं, इसका मतलब दो बराबर भागों में बांटते हैं, ठीक है। मतलब ओ आर और ओ पी को हमें बराबर प्रूफ करना है। सेम यहाँ पर ओ एस और ओ क्यू को हमें बराबर प्रूफ करना है, ठीक है। तो उसके लिए हमने क्या किया कि यहाँ पर देखिए डायरेक्ट अगर मैं ये बनाती तो तब तो फिर इस क्वेश्चन को सिद्ध करना पॉसिबल नहीं था, ठीक है। तो हमने क्या किया कि इन मध्य बिंदुओं को भी आपस में मिला दिया, मतलब B Q, Q R, R S और एस पी को मिला लिया, ठीक है। और हमने अलग से एक यहाँ पर चतुर्भुज ए बी सी डी का विकर्ण बनाया है ताकि हम इस क्वेश्चन को प्रूफ कर पाएँ, ठीक है। तो ये तो है आकृति की बात। चलिए अब हम क्या करेंगे, इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे या सिद्ध करेंगे, ठीक है ना। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, जो हमें सिद्ध करना है उसे लिख लेते हैं, ठीक है। सिद्ध करना है, क्या सिद्ध करना है हमें, ठीक है, ओ आर बराबर ओ पी तथा ओ एस बराबर ओ क्यू हमें सिद्ध करना है, ठीक है। अब देखिए इस क्वेश्चन में हमने कुछ रचनाएं भी करी हैं, तो हम यहाँ पर लिख देते हैं रचना, ठीक है। रचना हमने क्या करी है, P Q, Q R, R S व एस पी को मिलाया तथा ए सी विकर्ण खींचा, ठीक है। इतनी हमने रचनाएं की हैं, तो मैंने यहाँ पर रचना लिख दिया, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, इस क्वेश्चन को सिद्ध करेंगे। मतलब हमें जो दे रखा है ना, मतलब हमें जो सिद्ध करना है ओ आर बराबर ओ पी तथा ओ एस बराबर ओ क्यू, ये हम सिद्ध करेंगे, ठीक है। तो देखिए बहुत ही ज़्यादा आसान है।
हम क्या करेंगे, यहाँ पर ये जो एसी विकर्ण है, एसी विकर्ण के नीचे की तरफ आप लोगों को एक त्रिभुज दिख रहा होगा और एसी विकर्ण के ऊपर की तरफ एक त्रिभुज दिख रहा होगा, ठीक है। तो त्रिभुज ए बी सी और त्रिभुज ए डी सी में हम क्या लगा देंगे, मध्य बिंदु प्रमेय। उससे होगा ये कि ये जो अंदर वाला चतुर्भुज दिख रहा है, चतुर्भुज पी क्यू आर एस एक समांतर चतुर्भुज प्रूफ हो जाएगा, ठीक है। और जैसे ही चतुर्भुज पी क्यू आर एस एक समांतर चतुर्भुज प्रूफ होगा, ठीक है, उससे होगा ये कि हमें पता है कि समांतर चतुर्भुज के जो विकर्ण होते हैं ना, वो एक दूसरे को समद्विभाजित करते हैं, ठीक है। और यहाँ पर ये जो आर पी और एस क्यू है, ये चतुर्भुज पी क्यू आर एस के विकर्ण ही तो है, ठीक है। तो जैसे ही हम इस चतुर्भुज को समांतर चतुर्भुज प्रूफ करेंगे तो ये ऑटोमेटिक ही सिद्ध हो जाएगा कि समांतर चतुर्भुज के विकर्ण एक दूसरे को समद्विभाजित करते हैं, अतः हम ये लिख पाएंगे और हमारा क्वेश्चन बहुत ही आसानी से प्रूफ हो जाएगा, ठीक है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, त्रिभुज ए बी सी में मध्य बिंदु प्रमेय लगा देंगे, ठीक है। तो यहाँ त्रिभुज ए बी सी में, ठीक है, मध्य बिंदु प्रमेय मैं आप लोगों को फिर से याद दिला दूं कि किसी भी त्रिभुज में किन्हीं दो भुजाओं के मध्य बिंदु को मिलाने वाला रेखाखंड, ठीक है, तीसरी भुजा के समांतर होता है और तीसरी भुजा से आधा होता है, ठीक है। तो चलिए मैं यहाँ पर लिख देती हूँ, त्रिभुज ए बी सी में ये जो बी क्यू है ये समांतर होगा ए सी के तथा ये जो पी क्यू है ये हाफ होगा ए सी का। इसे हम दे देते हैं इक्वेशन नंबर फर्स्ट, ठीक है। और ये आया कहाँ से, मध्य बिंदु प्रमेय से, तो हम रीजन भी लिख ही देते हैं, ठीक है, मध्य बिंदु प्रमेय से, ठीक है। अब देखिए सेम चीज हम ऊपर की तरफ जो त्रिभुज है, मतलब एसी विकर्ण की ऊपर की तरफ जो त्रिभुज है ना, उसमें भी मध्य बिंदु प्रमेय लगा देंगे, मतलब त्रिभुज ए डी सी में, ठीक है। तो चलिए लिख देते हैं, त्रिभुज ए डी सी में क्या होगा, ये जो एस आर है ये समांतर होगा ए सी के और एस आर आधा होगा ए सी का, ठीक है। तो चलिए लिख देते हैं, एस आर समांतर होगा ए सी के तथा एस आर बराबर होगा हाफ ए सी के, ठीक है। इसे हम दे देते हैं इक्वेशन नंबर सेकंड, और ये भी कहाँ से आया, मध्य बिंदु प्रमेय से, तो आप लोग यही चीज़ यहाँ पर लिख देंगे, ठीक है। अब देखिए समीकरण एक व समीकरण दो से हम लोग क्या देख पा रहे हैं कि पी क्यू समांतर है ए सी के और एस आर भी समांतर है ए सी के। इसका मतलब पी क्यू और एस आर भी आपस में क्या होंगे, समांतर, ठीक है। और समीकरण एक और दो के इस तरफ देखिए यहाँ से, ठीक है, पी क्यू बराबर है हाफ ए सी के और एस आर बराबर है हाफ ए सी के। इसका मतलब ये हुआ कि यहाँ पर जो राइट हैंड साइड है वो दोनों क्या है, बराबर, मतलब लेफ्ट हैंड साइड भी क्या हो जाएंगे, बराबर, मतलब पी क्यू और एस आर भी आपस में क्या हो जाएंगे, बराबर। तो चलिए लिख लेते हैं हम समीकरण एक व दो से। बहुत ही ज़्यादा आसान क्वेश्चन है, ठीक है, लेकिन उन बच्चों के लिए जिन लोगों ने इससे पहले वाले क्वेश्चन कर चुके हैं या जिनको मध्य बिंदु प्रमेय की हेल्प से क्वेश्चन करना आता हो, ठीक है। तो देखिए यहाँ से अभी अभी मैंने बताया पी क्यू और एस आर आपस में क्या हो जाएंगे, समांतर, तथा पी क्यू और एस आर आपस में क्या हो जाएंगे, बराबर, ठीक है। तो देखिए पी क्यू समांतर है एस आर के, पी क्यू समांतर है एस आर के और पी क्यू मतलब ये बराबर है एस आर के। तो चतुर्भुज पी क्यू आर एस में देखिए, ठीक है, सम्मुख भुजाओं का एक युग्म, ठीक है, क्या हो गया भाई, समांतर भी हो गया साथ ही साथ बराबर भी हो गया। तो क्या मैं कह सकती हूँ कि चतुर्भुज पी क्यू आर एस क्या है, एक समांतर चतुर्भुज है, ठीक है। तो चलिए लिख देते हैं, अतः चतुर्भुज पी क्यू आर एस एक समांतर चतुर्भुज है, ठीक है। तो देखिए मैंने आप लोगों को शुरू में ही बता दिया था कि हमें क्या करना है, चतुर्भुज पी क्यू आर एस को एक समांतर चतुर्भुज प्रूफ करना है। और जैसे ही ये एक समांतर चतुर्भुज प्रूफ होगा, ठीक है, उससे होगा ये कि समांतर चतुर्भुज के जो विकर्ण होते हैं वो एक दूसरे को या परस्पर समद्विभाजित करते हैं, ठीक है, ये समांतर चतुर्भुज का गुणधर्म होता है। तो देखिए ये पी क्यू आर एस एक समांतर चतुर्भुज आ चुका है, इसका मतलब इसके विकर्ण एक दूसरे को क्या करेंगे, समद्विभाजित, ठीक है। तो चलिए मैं आगे लिख देती हूँ कि अतः चतुर्भुज पी क्यू आर एस एक समांतर चतुर्भुज है तथा समांतर चतुर्भुज के विकर्ण परस्पर समद्विभाजित करते हैं, ठीक है, अर्थात हमें जो सिद्ध करना है वो हम लिख सकते हैं कि ओ आर बराबर होगा ओ पी के और ओ एस बराबर होगा ओ क्यू के, ठीक है। तो चलिए मैं यहाँ पर लिख देती हूँ कि ओ आर बराबर होगा ओ पी के तथा ओ एस बराबर होगा ओ क्यू के, ठीक है। और यही चीज़ हमें क्या करनी थी, प्रूफ करनी थी। तो ये बहुत ही ज़्यादा आसान क्वेश्चन है, ठीक है। आई होप ये क्वेश्चन भी आप लोगों को बहुत अच्छे से समझ में आया होगा, ठीक है। चलिए अब इस एक्सरसाइज का हम लास्ट क्वेश्चन मतलब क्वेश्चन नंबर सेवन को भी सॉल्व कर लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन, जो कि इस एक्सरसाइज का लास्ट क्वेश्चन है, ठीक है। बहुत ही ज़्यादा आसान क्वेश्चन है, ठीक है, ध्यान से देखिएगा। और मैं आप लोगों को यहाँ पर एक चीज़ बता दूं कि इस क्वेश्चन के लिए ना हमें आकृति नहीं दी गई है, ठीक है। हमें क्वेश्चन को पढ़ लेना है और फिर आकृति बना लेनी है, ठीक है। तो चलिए हम क्वेश्चन को पढ़कर आकृति में समझते हैं। क्वेश्चन है ए बी सी एक त्रिभुज है जिसका कोण सी समकोण है, ठीक है। तो हमें क्या करना है कि एक त्रिभुज ए बी सी बना लेना है और बोला गया है कि इसमें जो कोण सी है वो समकोण है, ठीक है। समकोण का मतलब होता है नब्बे अंश, तो ये हमने बना लिया। अब कर्ण ए बी के मध्य बिंदु एम से, ठीक है, तो देखिए जो नब्बे अंश का कोण होता है ना उसके सामने वाली जो भुजा होती है वो कर्ण होती है, मतलब ए बी यहाँ पर क्या है, कर्ण, ठीक है। तो ए बी के मध्य बिंदु एम से होकर बी सी के समांतर, ठीक है, इससे होकर ये जो यहाँ पर रेखा खींची गई है ये क्या है, बी सी के समांतर, ठीक है। ए सी को, ए सी को डी बिंदु पर क्या करती है, प्रतिच्छेद करती है, ये हमें क्वेश्चन में दिया हुआ है, ठीक है। आगे ही दर्शाइए कि, ठीक है, इस क्वेश्चन में हमें टोटल तीन पार्ट को प्रूफ करना है, फर्स्ट, सेकंड और थर्ड पार्ट, ठीक है। बहुत ही छोटे छोटे और बहुत ही ज़्यादा आसान पार्ट है ये, ठीक है। फर्स्ट पार्ट में हमें क्या प्रूफ करना है देखते हैं, ठीक है। ये जो डी है ये एसी का मध्य बिंदु है, ये चीज़ हमें प्रूफ करनी बहुत ही ज़्यादा आसान है, सिर्फ दो लाइन का है, ठीक है। सेकंड पार्ट में हमें एम डी, ठीक है, एम डी लंब है एसी पर, ये चीज़ प्रूफ करनी है। लंब है का मतलब हमें यहाँ पर 90 डिग्री का कोण सिद्ध करना है, ठीक है। यहाँ पर यदि हम इस कोण को 90 डिग्री का प्रूफ कर दें तो फिर एम डी ए सी पर लंब है, ये प्रूफ हो जाएगा, ठीक है। थर्ड पार्ट में हमें सी एम बराबर एम ए बराबर हाफ ए बी है, ये चीज़ प्रूफ करनी है, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, सॉल्व करना बहुत ही ज़्यादा आसान है, ठीक है। तो देखिए आप लोग क्या करेंगे कि जो सिद्ध करना है ना उसमें ये तीनों पार्ट आप लिख लेंगे, ठीक है। मैं यहाँ पर डायरेक्ट सिद्ध से कर रही हूँ, ठीक है। आपको क्या करना है, सिद्ध करना है, लिख करके फर्स्ट, सेकंड और थर्ड पार्ट को लिख लेना है। मैं यहाँ पर डायरेक्ट लिख रही हूँ सिद्ध फर्स्ट पार्ट हम सिद्ध करते हैं। तो देखिए फर्स्ट पार्ट में हमें डी भुजा एसी का मध्य बिंदु है, ये चीज प्रूफ करना है, ठीक है। तो यदि हम यहाँ पर मध्य बिंदु प्रमेय की विलोम लगा दें तो फिर ये डी बिंदु एसी का मध्य बिंदु है, बहुत ही आसानी से प्रूफ हो जाएगा, ठीक है। देखिए त्रिभुज ए बी सी में है ना, एसी भुजा के मध्य बिंदु से जाता हुआ ये रेखाखंड, ठीक है, मतलब डी एम और बी सी क्या है, आपस में समांतर है, ठीक है। तो क्या हम कह सकते हैं कि ए सी का मध्य बिंदु डी होगा, क्योंकि मध्य बिंदु प्रमेय के विलोम के अकॉर्डिंग, ठीक है, यदि किसी त्रिभुज की एक भुजा के मध्य बिंदु से खींचा गया रेखाखंड त्रिभुज की दूसरी भुजा के यदि समांतर हो तो वो तीसरी भुजा को क्या करता है, समद्विभाजित करता है, ठीक है। इसका मतलब डी ए सी का क्या हो जाएगा, मध्य बिंदु। तो चलिए फर्स्ट पार्ट सिर्फ दो लाइन का है, जो चीज़ मैंने आपको बताई है वही चीज़ हम यहाँ पर लिख देंगे, ठीक है। तो चलिए मैं यहाँ पर लिख देती हूँ कि एम ए बी का मध्य बिंदु है, ठीक है, तथा डी एम समांतर है बी सी के, ठीक है। एम ए बी का मध्य बिंदु है और डी एम और बी सी आपस में क्या है, समांतर, तो मैं लिख सकती हूँ अतः डी ए सी का मध्य बिंदु होगा, ठीक है। डी भुजा एसी का मध्य बिंदु है, हमें फर्स्ट पार्ट में यही चीज प्रूफ करनी थी, तो बस दो लाइन का है ये, ठीक है। फर्स्ट पार्ट हमारा प्रूफ हो चुका है। अब चलिए हम सेकंड पार्ट को सिद्ध कर लेते हैं या सॉल्व कर लेते हैं। सेकंड पार्ट में हमें एम डी, ठीक है, एम डी लंब है एसी भुजा पर, ये चीज प्रूफ करनी है। इसका मतलब हमें इस वाले कोण को 90 डिग्री का प्रूफ करना है, ठीक है। तो ये तो बहुत ही ज़्यादा आसान है, हमें पता है कि डी एम और बी सी आपस में क्या है, समांतर, ठीक है। और जब कभी ऐसी सिचुएशन हो कि दो समांतर रेखाएं हों, उन्हें एक तिर्यक रेखा प्रतिच्छेद कर रही हो, तो वहां पर बनने वाले संगत कोण आपस में क्या होते हैं, बराबर, ठीक है। तो ये कोण कितना है, 90 डिग्री का, तो ये कोण भी कितना हो जाएगा, 90 डिग्री का। बहुत ही ज़्यादा आसान है, ठीक है। तो चलिए मैं यहाँ पर लिख देती हूँ कि डी एम जो है ना, ये समांतर है बी सी के, ठीक है, और यहाँ पर कोण सी बराबर होगा कोण डी के। रीजन हम दे देंगे, चूंकि ये क्या है, संगत कोण है, ठीक है, और जब कभी दो समांतर रेखाओं को एक तिर्यक रेखा क्या करे, प्रतिच्छेद करे किन्हीं दो बिंदुओं पर, तो वहां पर बनने वाले संगत कोण आपस में क्या होते हैं, बराबर। और कोण सी का मान हमें यहाँ पर पता है कितना, 90 डिग्री बराबर ये हो जाएगा कितना, कोण डी। चाहे तुम रीज़न लिख सकते हैं यहाँ पर कि कोण सी का जो मान है वो कितना है, 90 डिग्री। ठीक है, तो यहाँ से या करके मैं लिख देती हूँ कि कोण डी बराबर कितना आ गया, 90 डिग्री। और यही चीज़ हमें प्रूफ करनी थी। ठीक है, जब ये कोण कितना हो गया 90 डिग्री का, इसका मतलब हम कह सकते हैं कि ये जो एम डी है ये लंब होगा ए सी पर। ठीक है, तो ये देखिए सेकंड चीज़ भी निकल कर आ गई या प्रूफ हो गई। ठीक है, अब चलिए हम थर्ड पार्ट को भी सिद्ध कर लेते हैं। ठीक है, थर्ड पार्ट मैं यहाँ कर ले रही हूँ। ठीक है, थर्ड पार्ट के लिए ना हमें यहाँ पर सीएम को भी क्या करना होगा, मिलाना होगा। तो चलिए मैं यहाँ पर मिला देती हूँ। ठीक है, मैंने यहाँ पर सीएम को मिला दिया है। अब देखिए हमें थर्ड पार्ट में क्या प्रूफ करना है। ठीक है, ये जो सीएम है ये बराबर है एएम के, ये चीज़ प्रूफ करनी है। मतलब हमें इस सीएम मतलब ये वाली भुजा को ये वाली भुजा के बराबर प्रूफ करना है, मतलब इस भुजा को इस भुजा के बराबर प्रूफ करना है। ठीक है, तो देखिए बहुत ही ज़्यादा आसान है। हम क्या करेंगे, यहाँ पर आप लोगों को ये डीएम के इस तरफ एक त्रिभुज दिख रहा होगा, डीएम के इस तरफ एक त्रिभुज दिख रहा होगा। ठीक है, यदि हम इन दोनों त्रिभुजों को क्या कर दें, सर्वांगसम सिद्ध कर दें, तब फिर ए एम और सी एम दोनों क्या हो जाएंगे, आपस में बराबर हो जाएंगे। तो चलिए मैं इन दोनों त्रिभुजों के यहाँ पर नाम लिख लेती हूँ कि त्रिभुज ए डी एम व सी डी एम में। तो देखिए जब कभी भी हमको किन्हीं भी दो त्रिभुजों को सर्वांगसम सिद्ध करना होता है तो हमें उन दोनों त्रिभुजों में कोई भी तीन अवयव क्या करने होते हैं, बराबर। ठीक है, भुजा और कोण में से। ठीक है ना, तो चलिए हम तीन चीजें यहाँ पर बराबर कर लेते हैं। ठीक है, यहाँ पर देखिए ए डी और डी सी आपस में क्या होंगे, बराबर। क्यों होंगे मैं बताती हूँ। ठीक है, ए डी और डी सी आपस में क्या होंगे, बराबर। क्यों होंगे भाई, क्योंकि अभी अभी हमने क्या सिद्ध किया है कि डी जो है एसी का मध्य बिंदु है। ठीक है, डी एसी का मध्य बिंदु है, इसका मतलब इतना भाग और इतना भाग आपस में क्या होगा, बराबर। ठीक है, तो हम यहाँ रीजन लिख देते हैं कि डी एसी का मध्य बिंदु है। अब अगली चीज यहाँ पर देखिए, ये कोण कितने का है, 90 अंश का। ठीक है, और यहाँ और यहाँ क्या बन रहा है, रैखिक युग्म। तो आप लोग बताइए जहां कहीं रैखिक युग्म बनता है तो वहां पर टोटल कोण कितना होता है, 180 डिग्री। अब एक कोण 90 अंश का है तो ऑब्वियस सी बात है कि ये वाला कोण भी कितना होगा, 90 अंश का। इसका मतलब ये वाला कोण और ये वाला कोण क्या होगा, बराबर। तो चलिए मैं लिख देती हूँ कि कोण ए डी एम बराबर होगा कोण सी डी एम और ये हो जाएगा 90 डिग्री का, ठीक है। अब देखिए तीसरी चीज़ तो बहुत अच्छे से हमें दिख पा रही है, ठीक है, कि एम डी यहाँ पर दोनों त्रिभुजों में क्या है, उभयनिष्ठ। तो मैं यहाँ पर लिख देती हूँ कि एम डी बराबर क्या हो जाएगा, एम डी, और हम यहाँ पर रीज़न दे देते हैं उभयनिष्ठ भुजा, ठीक है। अब तीन चीज़ें हो गई, तीन चीज़ें बराबर हो गई, इसका मतलब ये दोनों त्रिभुज क्या हो गए, सर्वांगसम। तो चलिए लिख देते हैं त्रिभुज ए डी एम सर्वांगसम हो गया त्रिभुज सी डी एम के। और सर्वांगसमता का नियम कौन सा लगा देखिए, ठीक है, ये भुजा बराबर है, ये भुजा बराबर है, ये भुजा बराबर है और इन दोनों भुजाओं के बीच का कोण बराबर है, ठीक है, देख पा रहे हैं ये भुजा और ये भुजा, इन दोनों भुजाओं के बीच का कोण बराबर है, इसका मतलब सर्वांगसमता कौन सी लगने वाली है, एस ए एस सर्वांगसमता, ठीक है। तो यहाँ पर हम लिख देंगे एस ए एस सर्वांगसमता से, ठीक है। अब देखिए दोनों त्रिभुज क्या हो गए, सर्वांगसम, और हमें पता है कि सर्वांगसम त्रिभुजों के संगत अवयव क्या होते हैं, बराबर। तो मैं यहाँ पर लिख सकती हूँ कि ये जो सी एम है, है ना, सी एम और एम ए आपस में क्या होंगे, बराबर। तो चलिए लिख देते हैं सी एम और एम ए आपस में क्या हो जाएंगे, बराबर, ठीक है। इतना पार्ट तो आ चुका है, इतना भी आ ही जाएगा, ठीक है। सी एम और एम ए क्या है, बराबर। तो यहाँ पर हम लिख देते हैं ये आया कहाँ से, सी पी सी टी से, ठीक है। अब देखिए सी एम तो ठीक है, लेकिन हम ए एम को क्या लिख सकते हैं या एम ए को क्या लिख सकते हैं ना, इतने भाग को हम क्या लिख सकते हैं। देखिए हमें पता है कि एम जो है ए बी का मध्य बिंदु है, ठीक है, मध्य बिंदु है मतलब इतना भाग और इतना भाग आपस में बराबर है, ठीक है। तो क्या मैं लिख सकती हूँ कि ये जो एम ए या ए एम है ये हाफ ए बी के बराबर है, बिल्कुल लिखा जा सकता है, ठीक है। तो चलिए लिख देते हैं सी एम बराबर हाफ क्या हो जाएगा, ए बी, ठीक है। इसे हम दे देते हैं इक्वेशन नंबर फर्स्ट, इसे हम दे देते हैं इक्वेशन नंबर सेकंड, ठीक है। तो यहाँ से आप लोग देख पा रहे होंगे समीकरण एक व दो से क्या देख पा रहे हैं कि सी एम बराबर है एम ए और सी एम के ही बराबर है हाफ ए बी। इसका मतलब सी एम, ए एम और हाफ ए बी आपस में क्या होंगे, बराबर, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर लिख देते हैं कि सी एम बराबर होगा एम ए बराबर हो जाएगा हाफ ए बी। और थर्ड पार्ट में हमें यही चीज़ प्रूफ करनी थी, ठीक है। तो बहुत ही ज़्यादा आसान क्वेश्चन है ये, क्वेश्चन नंबर सेवन, ठीक है। फर्स्ट पार्ट दो लाइन का, सेकंड पार्ट भी बहुत ही आसान है, दो तीन लाइन का है, और थर्ड पार्ट तो बहुत ही ज़्यादा आसान है, ठीक है। तो आई होप इस एक्सरसाइज के सारे क्वेश्चंस आप लोगों को बहुत अच्छे से समझ में आए होंगे, ठीक है। आज हमारा एट चैप्टर ख़त्म होता है, ठीक है। यदि आपको ये video पसंद आई है तो video को लाइक ज़रूर करें, ठीक है, और अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, ठीक है। और यदि मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को प्रेस कर लें, ताकि इसी तरह की वीडियोस जब कभी भी मैं अपलोड करूं तो सबसे पहले आपके पास पहुंचे। Thank you.